जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Aryan Khan के ड्रग्स केस ने बॉलीवुड के कई सारे ऐसे पुराने पन्नों को पलट दिया है जिनकी तरफ शायद एक बार फिर से नज़र जाना मुमकिन नहीं था। और जब पहली बार वो नाम सामने आया तो सभी को लगा था कि शायद किसी गलत कारण के नाम से इनको इसमें खींच लिया गया। सुशांत सिंह राजपूत के मामले में भी हमने देखा था कि कई सारे लोगों की जांच हुई थी, कि सबसे पूछताछ हुई थी बाद में, लेकिन उनमें से कई लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई थी। लेकिन ये एक चीज़ ज़रूर है कि जब से सुशांत सिंह राजपूत का मामला निकल कर सामने आया है तब से ही एनसीबी बॉलीवुड को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गई है कि उसमें बॉलीवुड में किस प्रकार से एक्टिवली ड्रग्स कंजम्पशन किया जाता है। अब इसी फहरिस्त में एक ऐसा नाम दोबारा से गिरफ्तार हुआ है, या यूं कहें गिरफ्तार नहीं हुआ, उसके घर पे छापा पड़ा है, एनसीबी की कार्रवाई हुई है, जो कि सुशांत सिंह राजपूत के मामले में भी एक बार सामने आ चुका था। और सुशांत सिंह राजपूत के समय पर उसका एक वीडियो भी है जो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं imtiaz khatri की, और imtiaz khatri एक बार फिर से चर्चा में है और ये शाहरुख खान के और आर्यन के भी काफ़ी करीबी माने जाते हैं। अब देखिए, इसमें एक बार फिर से सारी कड़ियाँ दोबारा से जुड़ती जा रही हैं और जब अलग-अलग मामलों में सारी गलियाँ मिलजुलाकर एक ही जगह पर पहुँचें तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं दिमाग तो ख़राब हो ही जाता है। अब देखिए, सुशांत सिंह राजपूत के मामले में एक बार imtiaz khatri का नाम आया था, अब एक बार दोबारा से आर्यन के मामले में भी imtiaz khatri का ही नाम सामने आ रहा है। तो भाई अब ऐसे में कोई दाल को काला ना कहे तो फिर आखिर क्या कहे। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Aryan Khan ने कहा है कि वो चरस पीते हैं और क्रूज पार्टी में भी चरस लेने वाले थे। एनसीबी ने अदालत में दिए पंचनामे में बताया है कि उन्हें तलाशी के दौरान अरबाज के पास से 6 ग्राम चरस बरामद हुई थी। अरबाज ने अपने जूते से ड्रग्स का पाउच निकाल कर दिया था। क्रूज ड्रग्स केस में एनसीबी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए बिल्डर और फिल्म प्रोड्यूसर imtiaz khatri के बांद्रा स्थित घर और ऑफिस में छापेमारी करी है। इम्तियाज का नाम अचित कुमार की पूछताछ में सामने आया है। अचित को एनसीबी ने गुरुवार को गिरफ्तार किया था। इम्तियाज पर अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत को भी ड्रग्स सप्लाई करने का आरोप लगा था। इम्तियाज के बॉलीवुड के बड़े सितारों के साथ काफ़ी कनेक्शंस हैं और जांच में सामने आया है कि शाहरुख खान और Aryan Khan से भी उनके काफ़ी अच्छे संबंध हैं। सुशांत सिंह राजपूत के ड्रग्स मामले में खत्री का भी कनेक्शन निकला था। सुशांत सिंह राजपूत के पूर्व मैनेजर श्रुति मोदी के वकील अशोक सरावगी ने दावा किया था कि रिया और सुशांत को खत्री नाम का एक व्यक्ति ड्रग्स देता था। उन्होंने कहा था कि खत्री का पूरा नाम उन्हें नहीं पता, लेकिन वो बॉलीवुड का एक बड़ा सप्लायर है। अब बात यह आ जाती है कि आखिर imtiaz khatri है कौन। imtiaz khatri फिल्म प्रोड्यूसर है, साथ ही साथ एक बिल्डर भी है। उनकी I N के इंफ्रास्ट्रक्चर नाम की कंपनी है। 2017 में V V I P universal entertainment नाम की एक कंपनी बनाई थी जो बॉलीवुड में नए कलाकारों को मौका देती थी। इसके डायरेक्टर के तौर पर इम्तियाज़ का नाम दर्ज है। मुंबई में इम्तियाज़ की अपनी एक क्रिकेट टीम भी है और वे बॉलीवुड फिल्मों में भी काफ़ी पैसा लगाते रहते हैं। इम्तियाज़ ने मराठी फिल्म हृदयांतर भी बनाई थी। ऑब्वियस सी बात है, इनके कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा बॉलीवुड में डीप पाए जाते हैं और सुशांत सिंह राजपूत के मामले में जो उनका नाम निकलकर सामने आया था तब भी कड़ी कार्रवाई की बात तो हुई थी, लेकिन बाद में ऑब्वियस सी बात ऐसा कुछ हुआ नहीं था। अब यहाँ पर हम जबकि देख रहे हैं कि एक बार फिर से कार्रवाई की बात की जा रही है, तो ऐसे में अब ये देखना बहुत ज़रूरी होगा कि क्या इस बार कोई बड़ी कार्रवाई होती है या इस बार भी यूं ही मामला रफा दफा हो जाता है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।